हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल Sharma fundamental में। आज मैं आगे इम्यूनिटी का सेकंड पार्ट है आ, जो कि एक्टिव ACQUIRED IMMUNITY है, वो पढ़ना है हमें, ठीक है। तो चलो चलते हैं। ACQUIRED IMMUNITY क्या होती है? तो मैंने आपको बताया था ACQUIRED IMMUNITY ये वो इम्यूनिटी होती है जो वो अपने लाइफ में एक्वायर करते हैं, वो उन्हें पैदाइशी नहीं मिलता है, ठीक है। तो देखो, आ, तो ACQUIRED IMMUNITY on other hand is pathogen specific. ये देखो उसमें लिखा हुआ था नॉन स्पेसिफिक, इसमें लिखा हुआ ये पैथोजन स्पेसिफिक है, ठीक है ना। अब it is characterized by memory, ये मेमोरी बेसिकली याददाश्त पे बेस्ड है, जो भी ACQUIRED IMMUNITY है ये मेमोरी पे बेस्ड है, ठीक है। This mean when our body encounter a pathogen for the first time it produce a response called primary response which is no which is of low intensity. होता क्या है कि ACQUIRED IMMUNITY में, ACQUIRED IMMUNITY क्या है, पैथोजन स्पेसिफिक है, तो ये बेसिकली मेमोरी पे बेस्ड है। तो जो फर्स्ट टाइम जब एनकाउंटर होता है पैथोजन का बॉडी से, तो इसे बोलते हैं प्राइमरी रिस्पॉन्स, और जो इसकी इंटेंसिटी होती है बॉडी की फाइट करने की वो बहुत ही लो होती है, ठीक है। फिर उसके बाद subsequent encounter with the same pathogen elicit a highly intensified secondary और anamnestic response. Uh, this is ascribed to, to fact that our body appear to have memory of the first encounter. तो ये कुछ ऐसा है कि जैसे कि, uh, मतलब हमारी बॉडी जब, जब देखो, आ, को, कहीं भी किसी जगह कोई नया माइक्रो ऑर्गेनिज्म आता है, आ, या बोल सकते हो कि ये कुछ ऐसा है कि जब हमारी बॉडी से कोई बैक्टीरिया फर्स्ट टाइम एंट्री लेता है तो हम फर्स्ट टाइम ना थोड़ा ज़्यादा बीमार पड़ते हैं। जब एक देखो बीमार पड़ने का मतलब क्या है कि हमारी जो हमारा इम्यून सिस्टम वो उतना स्ट्रांग नहीं है, उसे फाइट नहीं कर पाया, हमारी बॉडी हार गई और हम बीमार पड़ गए। तो बेसिकली क्या होता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम तैयार नहीं होते हैं। तो उस केस में हमारे सेल्स को पता चल गया है, उसे याद है, अब वही पैथोजन अगर नेक्स्ट टाइम आएगा तो हमारी बॉडी थोड़ी, अ, बोल सकते हो कि पहले से रेडी है उसके लिए, क्योंकि उसे याद है कि वो ऐसे ऐसे रिस्प-, मतलब कैसे कैसे फाइट करता है, मतलब बोल सकते हो उनके मूव्स के बारे में उन्हें पता है, ये मान सकते हो ऐसा। तो आपको याद रखना है कि जब फर्स्ट टाइम कोई पैथोजन अटैक करता है तो उसे प्राइमरी रिस्पॉन्स बोलते हैं और वो थोड़ी लो इंटेंसिटी का होता है, और जब सेकंड टाइम करता है तो हम उसे सेकेंडरी रिस्पॉन्स बोलते हैं और एनामेस्टिक रिस्पॉन्स भी बोलते हैं, और ये काफ़ी फास्ट होता है, ठीक है ना। अब उसको आगे देखते हैं। The primary and secondary immune response are carried out with the help of two special type of lymphocyte present on present in our blood. बोलना चाह रहा है क्या, primary and secondary immune response, uh, किसके हेल्प से होता है? दो स्पेशल टाइप के लिम्फोसाइट्स होते हैं, एक है आपका बी लिम्फोसाइट, दूसरा है टी लिम्फोसाइट। कहने का मतलब ये है हमारी बॉडी जो रिस्पॉन्स करती है वो लिम्फोसाइट की वजह से, ठीक है ना। लिम्फोसाइट बेसिकली ब्लड का पार्ट है। तो दो तरह के लिम्फोसाइट हैं, B lymphocyte and T lymphocyte, ठीक है ना। तो आगे, the B lymphocyte produce an army of protein in response to pathogen into our blood to fight with them. होता क्या है, जो बी बी लिम्फोसाइट है वो एक आर्मी प्रोटीन रिलीज करती है। वो आर्मी प्रोटीन का मतलब क्या है कि जो लड़े, ठीक है ना, तो लड़ता है। These protein are called antibodies. तो बी लिम्फोसाइट प्रोड्यूस करता है एक स्पेशल टाइप का प्रोटीन जिसे हम आर्मी प्रोटीन कह रहे हैं, उसका नाम यहाँ पे एंटीबॉडीज कहा गया है, ठीक है। आगे, T cells themselves do not secrete antibody but helps B cells to produce them. कहने का मतलब क्या है कि जो बी सेल है आपको पता है कि वो फाइट करने के लिए, मतलब उसे आर्मी कहा गया है, आ, पर जो टी सेल्स क्या करता है, टी सेल्स इसे हेल्प करता है फाइट में, मतलब वो सहारा एक तरह से बोल सकते हो, साथ देता है। आगे, each antibody molecule has four peptide chains, two small called light chains and two longer called heavy chains, ठीक है। तो मैं भी आपको डायग्राम दिखा दूंगा, ये डायग्राम इधर बना हुआ है। आगे, हेंस एंटीबॉडी इज रिप्रेजेंटेड, अगर मैं एंटीबॉडी को रिप्रेजेंट करना है तो एच टू आई टू या रखना एच टू और आई टू। अगर आप जैसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि हम कैसे एंटीबॉडी रिप्रेजेंट करते हैं, ऑप्शन ऐसा आएगा H two I two, I two H two या कुछ भी हो सकता है। जैसे मान लो एच टू आर टू, तो क्वेश्चन बनने के चांस ऐसे भी हैं, ठीक है ना। उसके बाद different types of antibody are produce in our body, जैसे कि आपको कुछ एंटीबॉडी देख लेना है, I G A, I G M, I G E, I G G, some of them, ठीक है। एक cartoon of an antibody is given in figure, तो आप फिगर में देखो पता चल जाएगा आपको। उसका चलो फिगर देख लेते हैं पहले, जैसे गौर से फिगर देखिए, इसमें आपको दिखेगा लाइट चेन है, हैवी चेन बता रखा है, ठीक है। तो देखो इस वाले को हम, इस वाले को उसने क्या कहा है, क्या इस वालों को कहा है उसने कि ये आपका हैवी चेन है, ठीक है ना। और इस वाले को क्या कहा उसने कि ये लाइट चेन है बेसिकली, ठीक है। अब देखो बीच में ना ये दिख रहा है आपको, ये एस एस ऐसे करके अटैच है, ठीक है ना। और फिर देखो ये ना, ये वाला जो साइट है ये एंटीजन बाइंडिंग साइट है। आपको बेसिकली ना ये डायग्राम थोड़ा याद रखना है, ये सारी चेन ही है, इनको इस वाले को लाइट चेन कहा गया है, इस वाले को, और इस वाले को आपका हैवी चेन कहा गया है, ठीक है ना। तो याद रखना। बाकी आगे अब देखिए, Because are these antibodies are found in blood, the response is also called humoral immune response. देखो अगर ब्लड में एंटीबॉडी प्रेजेंट होती हैं तो जो उसका रिस्पॉन्स होता है उसको ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स कहा गया है। This is one of the two types of our acquired immune response, antibody mediated. तो एक क्वेश्चन पूछ सकता है कि एंटीबॉडी मेडिएटेड रिस्पॉन्स को क्या कहेंगे? ह्यूमरल, ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स कहेंगे। अब अगला ये देख लेना। फिर the second type is called cell mediated immune response. इसको सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी भी कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। देखो सेल के थ्रू जो इम्यूनिटी होती है उसे सेल मेडिएटेड कहा गया है, जो ब्लड में मतलब एंटीबॉडी होती है उसे ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स कहा गया है। The T lymphos lymphocyte mediate C M I, ये भी शायद पूछ सकता है। Very often when some humans और organ organs like heart, eye, liver, kidney fail to satisfactorily, transplantation is only remedy to enable the patient to be the normal life. देखो अगर मान लो किसी, अ, किसी ह्यूमन बीइंग का अगर कोई ऑर्गन काम करना बंद कर जाता है तो अब वो तो जिंदा रह नहीं पाएगा, तो हमें क्या करना होता है, उनका बॉडी का ऑर्गन ट्रांसप्लांट करना पड़ता है, ठीक है ना। तो पहले हमें सबसे पहले सूटेबल डोनर देखना पड़ता है। सूटेबल डोनर देखने के बाद क्या करते हैं, वो जो भी हार्ट है, जो भी हार्ट या किडनी कुछ भी है उसका लेते हैं, उसका फिर हम ट्रांसप्लांट करते हैं, ठीक है ना। अब ये देखो इंपॉर्टेंट है, इससे यहाँ पे हम ग्राफ्ट रिजेक्शन पढ़ेंगे इसके बारे में। अब देखो क्या है गौर से कि graft from just any source, कहीं से हमने ग्राफ्ट ले लिया, एन एनिमल, अनदर प्राइमेट, किसी पर्टिकुलर प्राइमेट से ले लिया। Human beings can not be made since the graft would be rejected sooner or later. Tissue matching, blood group matching are essential before undertaking any graft or transplant, and even after the transplant has to be taken immune suppressant all his life. तो होता क्या है, देखो भाई, देखो सभी का ब्लड तो मैच करता नहीं है, तो सभी का जो बॉडी के ऑर्गन वो भी मैच नहीं करते। तो जब हम किसी और का ऑर्गन किसी और के बॉडी में डालते हैं तो इस केस में क्या होता है, वो मिसमैच होने की वजह से वो उसे रिजेक्ट कर सकता है, ठीक है ना। तो the body, the body is able to differentiate self and non-self, and cell mediated immune response is responsible for the graft rejection. आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि ग्राफ्ट रिजेक्शन में कौन सा इम्यूनिटी आता है, तो बोलोगे सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी रिस्पॉन्स, ठीक है ना। अब देखो एक तो हमने क्या पढ़ा, ह्यूमर ह्यूमरल इम्यूनिटी रिस्पॉन्स, ठीक है। उसमें क्या होता था, उसमें ना हमारा जो ब्लड में एंटीबॉडी वो उसके जो रिस्पॉन्स होता था उसे बोलते थे, पर जब सेल जो रिस्पॉन्स शो करती है उसे हम बोलते हैं सेल मेडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स। किसके लिए? ग्राफ्ट रिजेक्शन के लिए, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें एंड सब कोशिश करें, अ, शेयर करने की, एंड थैंक यू।